आज में कुछ पेरिंट्स के अनुरोध के बाद उनका जी अनुरोध था कि पाइनियर्ज एकडेमी 11-12 कामर्स आर्ट्स पढ़ारी है हम साइंसेज का भी प्लैन कर रहे थे बाकी तो आपको मालुम है कि जेकेएससबी, CGL जो कमबाइन ग्रेजुट लेवल भी हो रहा है जेकेएस भी हो रहा है, UPSC भी हो रहा है, इंजिनिंग के भी बहुत सारे हमारे पास कोचिंग हो रही है, क्लासिच तर रही है आउन लाइन एस वेल आउफ लाइन, तो कुछ पेरिंट्स का ये मानना था कि सर, इस इस इलाके में, कच्चे छोनी के सरौंडिंग एरिया में, जैसे जैन बजार आ गया, कच्चे छोनी आ गया, महला नराइनी आ गया, जैसे रहाडी आ गया, जैसे न्यू प्लाट है, यह यह कुछ ऐसी एरिया है, यह कुछ ऐसी एरिया है, जहां छोटे बच्चों को 6th से लेके, 10th तक कोई आच्छा कोचिंग सेंटर जमू में नहीं है, और बहुत सरे पेरेंट्स कह रहे हैं, कि आप छोटे बच्चों के लिए भी कोई सुविदा दें, और हमारे पास एक और जो आज हमारे पास आए हैं, वो भी अपनी इच्छ अब्यक्त कर रहे हैं, कि सारण हम, दो बज़े के बाद, स्कूल टाइम के बाद, बच्चों को पढ़ाएंगे, तो मैं अनुरुद करूँगा उन सब पेरेंट्स से, जिन पेरेंट्स ने मुझे बोला, हम लोग 6th to to 8th class, हम पढ़ाएंगे Science, English, Science, English, Maths and SST, हम बच्चों को पढ़ाएंगे भी, उनका homework भी करवाएंगे, हमारी बहुत ही उमदा टीम, बहुत बढ़िया टीम हमारे पास आई है, CBAC भी और State Board, दोनों को, उनको understanding भी करवाएंगा, learn भी करवाएंगे हमारे टीचर, learn भी करवाएंगे, understanding भी करवाएंगे, homework भी करवाएंगे, आज पेरेंट्स की सबसे बड़ी दिक्कत ये है, उनके पास टाइम नहीं है, they are looking forward for some teachers, who are honest, dedicated, जो बच्चों की अच्छी ट्रेनिंग करें, तर्वियत करें, उनको अच्छे ढंक से पढ़ाएंगे, उसके बाद हमारा 9th to 10th भी हम शुरू कर रहें, इसमें, arts, arts ट्रीम हाएंगा, sociology, sorry, I am sorry, I am sorry, 9th all subjects, I am sorry, 9th all subjects, such as math, English, SST, and science, यह एक foundation course है, यह जो 9th रंथ है, this is basically a foundation course, foundation course for NEET, for exams like NEET, NEET के एक्जाम के लिए foundation course है, यह JW advanced, इन के लिए यह foundation course का काम करता है, 9th, 10th classes, उनकी science मजबूत होनी चाहिए, उनका अच्छे ढंक से कोई physics, chemistry, biology पढ़ाने वाले होने चाहिए, यह अच्छी English पढ़ाने वाले होने चाहिए, उनकी SST, क्योंकि यह foundation है, मैं एक चाहिए बार बार आपको बताऊंगा, कि आम ordinary teacher के पास बचों को मत भेजिए, अगर आप interested हैं कि उनकी foundation मजबूत हो, हम उनको homework भी करवाएंगे, learn भी करवाएंगे, understanding भी देंगे, और हम उनको त्यार करवाएंगे, 11th, 12th, देखें, हमारे पास 11th and 12th classes, आल इली चल रही है, जैसे arts है, arts में हमारे पास sociology चल रहे है, इस वक्त, political science पढ़ाया जा रहा है, history पढ़ाया जा रही है, geography पढ़ाया जा रहा है, yes, and education पढ़ाया जा रही है, these are the subjects we are teaching in arts, humanity, उसके बाद commerce, commerce stream में, cbsc state board दोनों में, accounts पढ़ाया जा रहा है, हमारी classes चल रही है, economics पढ़ाया जा रही है, हाँ, economics इबन arts में भी पढ़ाया जा रही है, same economics, और हम business studies भी पढ़ा रहे हैं, accounts, economics, business studies बोथ 11, 10, 12 पढ़ा रहे हैं, अभी हम start करेंगे sciences, ये अभी parents के अनरोध पर हम लोग, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, कि हमारी जो असले पैचान थी, वो sciences थी, बट कुछ वज़ा से हम बीच में discontinue करें, लेकिन आप वो पराणे parents जो यहां पढ़के गए हैं, जो किसी अच्छे मकाम पर पहुँचे हैं, they are telling कि शौम सर आप sciences शुरू करें, इसमें physics, chemistry, maths and biology, हमारी एक बहुती बढ़िया टीम है, जिनका record है, कि उनके पढ़ा हुए बच्चे आज, NEET क्वालिफाई करके Medical College पहुँच गए, और इसमें बहुत जुरूरत है कि यह जो subjects हैं, खासकर यह sciences जो हैं, 12th, 11th की, they make a very far NEET and generally advanced, इसमें अच्छे teacher की होने की बहुत जुरूरी है, और हमारी जो team है, highly educated है, highly experienced है, so now onward we are going to start the sciences also, जिसमें physics होगी, chemistry होगी, mathematics होगा, biology होगी और अच्छे दंग से मारा अपना study material होगा, you know, study material is not a problem, because आज पूरी market over flooded है, सबसे important study material नहीं है, बहुत बहुत अवेलेबल है, सबसे important है, इन subjects की concept clear करूँ, अब मैं arts की बात करूँ, तो arts में अगर आपकी concept clear होगी, कल को आपको KS IES करना असान हो जाएगा, मैं commerce की बात करूँ, अगर commerce में आपकी foundation अच्छी है, तो आप CA कर सकते हैं, CS कर सकते हैं, ICW कर सकते हैं, CFA कर सकते हैं, यह foundation courses होते हैं, इसे करी, आप बच्चों को हमारे पास भेजें, और let children come and take two, three, four democracies, ताकि उनको मौलूम पड़े, कि हमारा पुढ़ाने का तरीका different क्यों है, why people look towards us, हम क्यों इतने बढ़िया तरीके से जाने जाते हैं, मार्केट में, एक और बात मैं आज आपके सामनी करूँगा, कि यह जो पराणे शहर है, old city है, हम कच्ची शोनी में located हैं, कच्ची शोनी के सरोंडिक में जितने लोग हैं, जो भी parents मेरी इस वीडियो को सुन रहे हैं, मैं उनके लिए बात करूँ, कि आप हमारे अपने बच्चों को हमारे पास भेजें, हम look after करेंगे, I am the chief mentor of, मैं mentoring करता हूँ बच्चों को, counseling भी करता हूँ, parents की counseling भी होती है, ताकि बच्चों को भिविश मना पाएं, जो थोड़ा सा दाएं भाएं दूर से बच्चे हैं, आजकल electric autos चल रहे हैं, 10-20 रुपे लेके बच्चे को जहां छोड़ देंगे, और यहां से बो ले भी जाएंगे, तो यह भी आपकी दिक्कत, को बहुत सारे parents हमें कहरेंगे, आप गाड़ी का इंतिजाम करवाई सा, there is no need now, क्योंके हमारे पास बच्चा गांदी ने रह से नहीं आएंगा, बहुत रहर है, अगर बच्चा गाड़ी पर आएगा, लेकर जो अर्जाइनिंग एरियास हैं, जहां आजकल auto rushers, यह जो electric autos चल रहे हैं, अपर च्वादी बोलते हैं, आपोजेट आरेम पब्लिक स्कूल, न्यू ब्रांच, हमारी न्यू ब्रांच खुली है, अपर च्वादी, अपोजेट आरेम पब्लिक स्कूल, यह उन लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ, न्यू ब्रांच का, जो उस एरिया को बिलान करते हैं, च्वादी एरिया को बिलान करते हैं, सैनल कलोनी को बिलान करते हैं, या और कोई निदिश भिहार हैं, और कई इलाके हैं, बीरपूर है, मैं उनके लिए भी यह सूचना देना चाहता हूँ, कि उस लाके के लोग जो हैं, they can seek admission, हमने बहाँ स्टार्ट अभी जो किया, we have started from 6th to 10th classes, 6th to 10th classes, हमने 6th to 10th classes start किया, 6th to 10th classes, हमने स्टार्ट किया, 11th, 12th नहीं करेंगे बहाँ, 6th to 10th करेंगे हम स्टार्ट, और यही सब्जेक्ट जो मैंने यहां लिखे, यह सब्जेक्ट हम पढ़ाएंगे, बहां में हमारी एक बहुत बड़ी आ टीम तियार हुई है, जिनको हमने अलिड़ी ट्रेन किया है, बिकास हमारी जो टीम पढ़ानी की होगी, कोई वो एक्सपेरिमेंटल नहीं होगी, वो अलिड़ी बड़े मंजे हुए टीचर है, जिनके पास बहुत ज़्यादा अनुभव है, क्योंकि आपके बच्चों की तर्वियत एक अनुभव टीचर के जरीए होनी चाहिए, मैं इसके साथ ही आप सबका शुक्रिया दा करता हूँ, कि आपने मुझे सुना, थैंक्यो गरी माची.